दर्शकों जय भीम। कहते हैं समाज में बदलाव और अगर देश में क्रांति लाना हो तो युवाओं का सहभाग लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि युवा ही वो जनशक्ति होती है जो समाज को नया रूप देता है। और कहते हैं कि आ, समाज की जो अच्छी बातें होती है वो एक आईने की तरह होती है जो सामने वाले को बहुत ही साफ तरीके से दिखती है। और बाबा साहब ने भी कहा था कि मैं अपनी जो आने वाला आंदोलन है उसकी पूरी जिम्मेदारी जो है युवा पीढ़ी को देता हूँ। और बाबा साहब के इन्हीं विचारों को आगे ले जाने के लिए कि युवा संगठना लगातार काम कर रही है, उसमें से एक संगठना है NNBY, national network of Buddhist youth. ये जो यूथ संगठना है वो 10 सालों से काम कर रही है। आज उसका बोरधरण में जो है 10वां कन्वेंशन है। और आप जैसे कि मेरे पीछे देख सकते हैं, भारी संख्या में यहाँ पर जो है युवा है, कई कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, कई स्कूल के स्टूडेंट्स हैं, यहाँ पे कम उम्र के दिखेंगे, कुछ जॉब करने वाले हैं। और ये अपना कीमती समय निकाल के यहाँ पे सिर्फ इसीलिए आए हैं ताकि उनको उन्हें बुद्धिज़्म, बाबा साहब के बारे में कुछ अच्छा जानने को मिले। और आपको एक बात बता दूं कि इस 5 दिन के कन्वेंशन में जो 25 तारीख से शुरू हुआ है, यहाँ पर सुबुद्धि और कई ऐसे बड़े जो वक्ता है जो यहाँ पे बाबा साहब के बारे में और धम्म के बारे में विचार रखते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं NNBY की ऐसी टीम के तरफ जिन्होंने इसकी शुरुआत 10 साल पहले की थी। आना चाहूँगी चेतन सर के तरफ। आ, सर जय भीम।
जय भीम।
आपका स्वागत है हमारे लॉर्ड बुद्धा टीवी के इसमें। आ, सर आज से 10 साल पहले जो है आपने इसकी नींव रखी थी, तो मैं वो 10 साल पहले का वो मूवमेंट जो है आपसे याद करना चाहूँगी कि कैसे क्या आपने मैनेज किया। और बहुत ही, जहाँ तक मैंने सुना है, बहुत ही कम लोग थे, आपने जब शुरुआत की तो वो अनुभव कैसा रहा आपका?
दस साल पहले हम लोगों ने कम से कम पच्चीस लोगों पच्चीस लोगों के साथियों के साथ में मिलकर इस कारवां को शुरू किया और बाबा साहब और फुले शाहू बुद्ध की मूवमेंट को के प्रिंसिपल्स को ध्यान में रखते हुए ये मूवमेंट को आगे बढ़ाने के लिए हम लोगों ने मिलकर काम किया। उस समय काफ़ी तकलीफ़ों से हम लोगों ने गुजर गुजरे हैं। कम से कम हम लोगों ने महाराष्ट्र के कुछ चुनिंदा शहरों को अगर छोड़ दिया जाए तो पूरे शहरों में एमपी, बिहार, यूपी और छत्तीसगढ़ तक रीच आउट किया और कम से कम साढ़े छः सौ लोगों को हम लोगों ने यहाँ पे इकट्ठा किया। और उस समय पहली बार जब हम लोगों ने कन्वेंशन किया, उससे कंपेरेटिवली आज के कन्वेंशन में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। लेकिन ये सारा मूवमेंट जो है ये बाबा साहब की आइडियोलॉजी से, फिलोसॉफी से प्रेरित होने की वजह से ये यहाँ तक इस कारवां को हम लोगों ने लेके आए।
और आज की तारीख में 10 साल के बाद आप कहाँ देखते हैं, मतलब ये 10वें NNBY के कन्वेंशन को कितनी भारी संख्या में आप युवाओं को जोड़ पाए हैं?
आ, आ, हर साल हम लोग तकरीबन साढ़े तीन चार हज़ार लोगों तक रीच आउट होते हैं जो भारत भारत के अलग अलग राज्यों से आए हुए रिप्रेजेंटेटिव रहते हैं। इसकी विशेषता यह है कि दसवें कन्वेंशन में न केवल यहाँ पे शेड्यूल कास्ट समुदाय के लोग हैं, बल्कि अलग अलग जातियों के, जहाँ पे schedule caste, schedule tribe, OBC community के भी लोग यहाँ पे प्रेजेंट है। तो मुझे लगता है कि दस साल का ये सबसे बड़ा अचीवमेंट है कि हम लोग बहुजन समाज के उन तख्ते तक पहुँच पाएँ जहाँ जो बाबा साहब और बुद्ध को अपेक्षित था।
एक आखिरी सवाल पूछना चाहूँगी, आप स्पीच देते हैं, सबको मोटिवेशनल स्पीच देते हैं, एक शब्द क्या कहना चाहेंगे इन सब के लिए ताकि इनका जो जोश है वो आज दिखकर सामने आए?
आ, मुझे लगता है ये अपकमिंग जनरेशन जो आपके सामने दिख रहा है और जो ये तो ये भारत का रिप्रेजेंटेटिव है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जनरेशन बाबा साहब के उस मिशन को पूरा करने वाली वो जनरेशन बैठी हुई है यहाँ पे।
तो ये थे हमारे साथ चेतन सर। आ, आगे हम सर से बात करेंगे। सर आ, आपने अपनी पूरी टीम को ऑर्गेनाइज करने के लिए, जहाँ तक मुझे पता है कोई भी लीडर नहीं है आपकी टीम में, सब कोऑर्डिनेटर हो गया, बाकी सब बहुत मिलजुल के काम करते हैं। तो ऑर्गेनाइज़र के बिहाफ में आप क्या कहना चाहेंगे, आपने ऑर्गेनाइज़र की जो टीम है वो कैसे तैयार की?
ऑर्गेनाइजर की टीम हमने तैयार नहीं की, खास करके ये खुद ही ऑर्गेनाइजर तैयार हुए। ये खुद ही चाहते हैं कि बाबा साहब की राह पे आगे बढ़े। इन्होंने उसके लिए एक स्टेप उठाई है और वो वो लोग उस बाबा साहब की राह पे आगे बढ़ने के लिए सामने आए और ऑटोमेटिक ऑर्गेनाइजर बन गए वो।
और आपको क्या लगता है कि आ, क्या नई प्रतिभा आपको, मतलब आप आप जब लोगों को मार्गदर्शन उनको करते हैं, गाइड करते हैं, तो क्या नई प्रतिभा निखर के सामने आती है?
ऐसी यानी जो प्रतिभा है वो खास करके उसी अप्रोच से सामने आती है कि जो एक अम्बेडकराइट मोमेंट को लगने वाला जो यूथ है वो कैसे निखरेगा उसी दिशा में, खास करके जो बाबा साहब के जो विचार थे उस विचारों पे आगे आने के लिए जो यूथ है वो आप अपनी आंतरप्रेरणा से प्रेरित है और उसी राह पे चलना चाहता है। खासकर जो लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी और जस्टिस है, इस बातों को वो आगे बढ़ाना चाहता है अपने जीवन में।
Thank you sir. यानी कि न्याय, बंधुता और समता को लेकर लगातार NNBY काम कर रहा है। सर आपसे पूछना चाहूँगी मैं, दस साल में और आज में क्या फ़र्क देखते हैं आप?
दस साल में और आज में बहुत बड़ा अंतर हमें दिखाई देता है। हम बहुत बहुत अलग अलग जगहों पे हम रीच आउट कर रहे हैं। महाराष्ट्र के साथ साथ यूपी, एमपी, बिहार और दिल्ली और साउथ इंडिया के बहुत सारी ऐसी जगहों में हम लोग रीच आउट कर रहे हैं, जहाँ पे हम लोग युवकों को युवकों की लैंग्वेज में हम लोग बाबा साहब के अम्बेडकराइट मूवमेंट को पहुँचाए, इसके बारे में हम लोग बहुत ज़्यादा सजग हैं। और इसी तरह के साथ युवकों के नीड को हम समझ के उन तक हम लोग कैसे पहुँचा जाए और उन्हीं के साथ साथ उनको उन्हीं के लैंग्वेज में बाबा साहब को कैसे समझाया जाए, इसके ऊपर हम लोग बहुत फोकस्ड है। तो हम लोग ये देख पाते हैं कि तब और आज में हम लोग देखते हैं कि एक एक अलग, एक ऐसा रिवॉल्यूशन फैल रहा है जिससे हम लोग बाबा साहब को बहुत अच्छे से रीच आउट कर पा रहे हैं।
Thank you sir. जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये जो NNBY का संगठन है वो सिर्फ बुद्धिज़्म को और बाबा साहब के जो विचारों को आगे ले जाने का काम नहीं करता, वो अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए भी बहुत काम करता है। यहाँ पे और भी कई हमारे साथ आप जैसे सकते हैं युवा यहाँ पर मौजूद है। आ, सर आ, आपका यह पहला कन्वेंशन है,
हाँ मेरा ये पहला कन्वेंशन है और मैं काफ़ी अच्छा लग रहा है कि हमारा यूथ जो अभी तक सोशल विज़न में कभी जानकारी नहीं ले पाया था, कहीं एजुकेशन बुक बुक तरफ तक तक ही सीमित था, बट यहाँ एन एन में आने के बाद हम आइडियोलॉजी जान सके, बाबा साहेब के बारे में डीपली जान सके और बुद्ध को समझ सके।
कै, कैसा लग रहा है आपको क्या?
और यहाँ पर हम बात करेंगे। सर, इन चार दिनों में कौन सी ऐसी बात है जो आप बताना चाहेंगे कि बाबा साहब के बारे में या फिर बुद्धा के बारे में कौन सी बात हुई जो आपको टच हुई और जो आपको आपके जो जिन्होंने आपको गाइड किया है उनसे आपको मिली?
हाँ, मैं ये कहना चाहूँगा कि बाबा साहब और जो बुद्ध थे वो खुद में एक इंस्टीट्यूशंस थे। तो हमें ये पता चला कि ये लोग थे जो ये पहले इंडिविजुअल बने, बाद में खुद में ही एक इंस्टीट्यूशन बने। तो ये बात मुझे बहुत ही अपील हुई और ये इस बात को लेकर मैं आगे जाना चाहूँगा।
और जैसे कि आप मेरे पीछे भी देख सकते हैं, यहाँ पर कई लोग यहाँ पर मौजूद हैं जिनका ये पहला कन्वेंशन है। और मैंने तो ऐसा भी सुना है कि कई लोग सिर्फ ये यहाँ पर एक सिर्फ देखने के लिए आए थे कि हमें यहाँ पे आके कैसा लगता है। तो चलिए उनसे बात करते हैं। सर, आप कहाँ से आए हैं?
मैं गाँव नेक से आया हूँ, मेरठ जिले से, यूपी से।
आ, क्या नाम है आपका?
मेरा धम्मित अनिल कुमार जी।
आ, पहला कन्वेंशन है आपका?
जी, मेरा सेकंड कन्वेंशन है और लेकिन बौद्ध धर्म में पहला है जी ये।
हाँ, तो कैसा महसूस कर रहे हैं आप?
मुझे को बहुत अच्छा लग रहा है और सबसे अच्छा तो लगता है यहाँ पे मैत्री बहुत ज़्यादा विकसित हो जाती है। हम ज़्यादा से ज़्यादा मैत्री कर लेते हैं और यहाँ पे बाबा साहब बुद्ध की शिक्षा नहीं मिलती, यहाँ पे हर प्रकार की शिक्षा मिलती है ताकि हम सक्षम होने में कामयाब हो सके। हमें हर प्रकार से यहाँ पे अच्छा लगता है और मैं आगे भी इसको मिशन को पूरा करने के लिए तत्पर रहूँ, सहयोग करूँगा।
तो क्या क्या लगता है आपको अगले बार आना चाहिए?
हाँ जी।
क्यों आना चाहिए क्या?
ताकि हम अपने अधिकार को जान सके, अपने मिशन को जान सके, जो बाबा साहब ने हमारे लिए किया है, उनके प्रति हमारी क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, उनके प्रति हम जागरूक रहे। जो उन्होंने हमारे लिए बलिदान किया है तो हमारा भी तो कुछ कर्तव्य बनता है कि हम समाज के प्रति जागरूकता ला सके, इस अंध मतलब कि जातिवाद को नष्ट कर सके और समाज में आदर्श समाज की स्थापना कर सके।
देखिए, एक ऐसा युवा जो पहली बार यहाँ पर आया है और एक आदर्श समाज के निर्माण की बात करता है और कहता है कि हम दूसरी बार भी यहाँ आएंगे, तो मुझे लगता है कि NNBY का जो ये सफ़र है काफ़ी बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहा है। और हमारे पास और भी यहाँ पे कई लोग हैं। सर, क्या कहेंगे आज के दिन के बारे में? आज आपके कन्वेंशन का लास्ट डे है, कैसा महसूस हो रहा है आपको?
बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा है क्योंकि आज ये सब बातों की ज़रूरत थी क्योंकि हमारा जो पिछड़ा वर्ग है आज आगे आना चाहता है, बाबा साहब के विचारों को लेके चलना पड़ता है, पर कुछ समाज कंटक उसे रोक आंतरिक कोशिश करके रोक रहे तो हम चाहते हैं कि इसमें कुछ परिवर्तन हो और जो हमारा जो वर्ग है बाबा साहब के विचारों पे चले क्योंकि इस भारत को निर्माण करने में सहयोग करें और यही।
तो देखिए, लोगों का आत्मविश्वास लगातार यहाँ पर कितना बढ़ते जा रहा है। और भी कई यहाँ पर युवा हैं, हम इनसे बात करना चाहेंगे। क्या कहेंगे आज के दिन के बारे में आप?
या तो हर दिन यहाँ तो हर दिन एक स्पेशल ही होता है। बस आज यानी कि लास्ट डे इसी बात का हमें यानी थोड़ा खेद हो रहा है। अगर यहाँ दिन अगर बढ़ते तो हम जो हमारा मिशन है इसका और अध्ययन कर सकते।
और मुझे लगता है कि ये आखिरी दिन होने की वजह से कई लोग अपनी भावनाओं को काफ़ी ये महसूस कर रहे हैं। सर आपसे पूछूँगी, आज लास्ट डे है, आप चले जाएंगे आज यहाँ से, कैसा फील कर रहे हैं आप?
थोड़ा और लग रहा है क्योंकि पिछले पाँच दिन हमने बहुत अच्छे से बिताए, बहुत सारा नॉलेज लिया और हमने ये जाना कि बाबा साहब के मिशन के लिए एक यूथ की क्या इम्पोर्टेंट है, कितना इम्पोर्टेंट है उसका एक इंडिविजुअल टू इंस्टीट्यूशन बनना। तो डेफिनेटली वो एक बंदे से शुरू होता है और तभी एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन पे ऑर्गेनाइजेशन पे वो काम होता है। तो हमने वही सीखा है आज कि इतने चार पिछले पाँच दिनों में कि एक अकेला आदमी भी एक बड़ी चीज़ की शुरुआत कर सकता है और बाबा साहब इसके लिए हमारे पास उदाहरण है बहुत बड़े। तो हम यही कहना चाहेंगे कि यहाँ पे इतने सारे लोग हैं तो यहाँ से जाने के बाद वो ये इस कारवा को ऐसे ही आगे बढ़ाते रहे और हर साल यहाँ पे आके बहुत अच्छा नॉलेज लेके जाए।
तो ये थी लड़कों की टीम। अब हम बढ़ेंगे कुछ गर्ल्स की ओर जो मुझे लगता है कि बेसब्री से इंतज़ार कर रही है यहाँ पर कि वो भी कुछ यहाँ पे बताना चाहती है कि हमें क्या कहना है क्या नहीं। आ, हमारे साथ एक ऑर्गेनाइज़र हैं, हम बात करेंगे कीर्ति से। कैसा लग रहा है कीर्ति आज आपको? ये लास्ट डे है, आपने चार दिन में बहुत मेहनत ली है यहाँ पर, और पर आज कहेंगे कि यहाँ से जा रहे हैं सब, क्या फील हो रहा है आपको?
थोड़ा नर्वस फील हो रहा है हर साल की तरह। और सबसे अच्छी बात कि आज इस बार का जो कन्वेंशन है वो हम लोग ने बहुत ही यानी सिलेक्टेड पार्टिसिपेंट्स को बुलाकर ऑर्गेनाइज़ किया है और सभी पार्टिसिपेंट, मैक्सिमम पार्टिसिपेंट्स ने बहुत सारा नॉलेज गेन किया है और कन्वेंशन काफ़ी अच्छा रहा। बाबा साहब की मूवमेंट के लिए सभी ने यानी प्रोत्साहन दिया है और बहुत कुछ सीखने को मिला।
तो यहाँ पे कुछ लोग ऐसे भी हैं जो पहली बार आए हैं, हम इनसे पूछेंगे। ये यहाँ पे आप पहली बार आई हैं?
हाँ, पहला कन्वेंशन है।
कहाँ से हैं आप?
गोंदिया से।
क्या कहना चाहेंगे आज के दिन के बारे में, या फिर इन चार दिनों में आपने बाबा साहब को, बुद्धा को कितना जाना?
ये चार दिनों में मैं बहुत कुछ सीखी हूँ। ये कन्वेंशन का सब्जेक्ट ही था कि doctor B R Ambedkar a democratic revolution from individual to institution. तो इसके अंतर्गत जो भी सब्जेक्ट आते हैं, transformation, how to think, social responsibility, ये सब चीज़ें और ये इसकी नॉलेजेबल बातें वक्तों ने बहुत अच्छी तरह से हमें समझाए। ये सीखी हूँ कि खुद का डेवलपमेंट करके फिर अपने फैमिली में अवेयरनेस फैला के समाज में जागृति फैला सकते हैं।
तो यहाँ पे देखा आपने सिर्फ युवा नहीं, कई कई लेडीज़ ऐसी भी आई हैं जो काफ़ी अपने साथ बच्चों को भी लेके आई हैं। तो हम बच्चों से भी बात ज़रूर करना चाहेंगे आ, कि जैसे कि आप यहाँ पर आ, हम इनसे पूछते हैं कि मैम कहाँ से आई हैं आप?
दिल्ली से।
आ, आपके साथ बच्चे भी हैं?
जी जी, बच्चे भी हैं मेरे साथ।
तो कैसा अनुभव रहा इन चार दिनों का आपका?
मेरा अनुभव बहुत अच्छा रहा और मैं ऐसे चाहती हूँ कि और भी लेडीज़ें जैसे मैं आई हूँ अपने बच्चों को लेके और फ़िलहाल और भी आए। मेरा अनुभव अच्छा रहा और मेरे को यहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिला।
और एज अ महिला कहते हैं कि एक महिला जो है वो अगर बुद्धिज़्म में लग जाए तो अपने घर में काफ़ी बदलाव ला सकती है। आपको क्या लगता है यहाँ से लेके जाएंगी तो घर में क्या बदलाव महसूस करेंगे आप?
घर में जैसे कहते हैं ना कि एग्ज़ाम्पल के तौर पे जैसे तीन चार किलो दूध को एक चम्मच दही जमा दे देती है, उसी प्रकार महिला एक घर का एक सदस्य है जो अपने परिवार का उद्धार कर सकती है।
तो देखिए, सिर्फ युवाओं को इकट्ठा करने के लिए ये कन्वेंशन तैयार किया गया था, लेकिन आ, हर एज के लोग इसका फ़ायदा उठा रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर गर्ल्स हैं, यहाँ पर छोटी छोटी बच्चियाँ हैं। इस छोटी सी बच्ची से हम ज़रूर बात करना चाहेंगे। क्या नाम है आपका?
दीक्षा।
आ, कैसा लगा आपको यहाँ के आके?
बहुत अच्छा।
पिकनिक जैसा लगा?
हाँ।
और क्या कहना चाहेंगे आप?
कुछ नहीं।
कुछ सुनाना चाहेंगे? कुछ तो कहिए, आप बहुत अच्छी पोएम कहती है, कुछ तो कहिए।
वो फोर फोर फिंगर्स वाली।
मुझे यहाँ पर बहुत अच्छा लगा कि सोते जी ने यहाँ पर अपना मेन टॉक दी है। यहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी चाय मिली।
यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी, अच्छा आपके खाने का भी बहुत ख्याल रखा गया?
हाँ।
और यहाँ पे जो दीदी है, जो ऑर्गेनाइजर दीदी है, भैया है, सबने बहुत सपोर्ट किया आपको?
हाँ।
और बहुत खेले कूदे?
हाँ।
तो ज़्यादातर खेलना।
ज़्यादातर खेलना।
तो आप, आपने जैसे कि देखा यहाँ पर आ, सिर्फ बच्चों, बड़ों ही नहीं, बच्चों ने भी पूरा आनंद उठाया इन चार दिनों का। इनसे पूछेंगे, आ, इन चार दिनों में आपको क्या लगता है एज अ ऑर्गेनाइज़र क्या ड्यूटी आपकी, मतलब क्या मुश्किलें आपको आई जो पहली बार यहाँ पे जो आ, बच्चे आते हैं, तो कुछ मस्ती मजाक कुछ कुछ तो अपने इस इससे आते हैं कि चलो थोड़ा घूम के आते हैं, तो ऐसा कुछ लगा आपको?
मेरे ख्याल से मुझे तो ऐसा कुछ नहीं लगता है क्योंकि जो बच्चे आते हैं वो कुछ लेके ही जाता है यहाँ से। ठीक है, उनका यहाँ पे मनोरंजन हो रहा है साथ के साथ, लेकिन उनको कुछ सिखाया भी जा रहा है। हमारे आदर्श के बारे में, हमारे आदर्शों के बारे में बताया जा रहा है, प्लस गेम के साथ कि हम गेम के साथ उनको कैसे जोड़ सकते हैं। जैसे अब कुछ हम ध्यान करते हैं तो ध्यान को हम एज अ गेम के साथ हम कंपैरिजन करते हैं कि हम ध्यान कैसे सिखा सकते हैं। प्लस अगर वो ध्यान ही करते रहे, पढ़ते रहे तो उसके साथ भी वो बोर हो जाएँगे। तो बीच बीच में हम गेम भी कराते हैं उनके, तो उनको अपने कहानी के तौर पे जैसे जातक कथाएँ हो गई, बाबा साहब के कुछ जो उनकी हिस्ट्री हो गई, उसके बारे में हम उनको नॉलेज देते हैं, तो उससे बच्चा सीखता ही है।
तो यहाँ पर और भी कुछ यहाँ पे गर्ल्स बैठी है, उनसे बात करेंगे। आ, आप कहाँ से हैं?
गोंदिया।
आ, आपका पहला कन्वेंशन है?
मेरा पहला नेशनल कन्वेंशन है, इससे पहले मैं इंटरनेशनल कन्वेंशन कर चुकी हूँ।
और आप ऑर्गेनाइज़र भी है?
यस।
क्या कहना चाहेंगे यहाँ पर कि जैसे अलग अलग इवेंट्स होते हैं यहाँ पर, आ, कुछ जो युवा रहते हैं काफ़ी शाय रहते हैं पर खुद को बहुत जल्दी अपना कॉन्फिडेंस बिल्डअप कर लेते हैं, तो कॉन्फिडेंस में आपको पहले दिन और लास्ट दिन क्या फ़र्क लगता है?
आ, मैंने खुद ने यहाँ पे ग्रुप लीड किया है, तो मेरे ग्रुप में जितने भी मेंबर्स थे उसमें से सिर्फ स्टार्टिंग में ग्यारह मेंबर्स में से सिर्फ स्टार्टिंग में पाँच मेंबर बोलते थे, बट टिल the last, आज लास्ट डे है जिसमें सारे मेंबर्स की कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। हर एक मेंबर ने बहुत अपना हंड्रेड परसेंट दिया है आज।
इस वक्त हमारे साथ श्रद्धा वज्री जी है, तो आइए उनसे बात करते हैं। मैम, आपसे पूछना चाहूँगी कि दस साल पहले कन्वेंशन की, मतलब इसकी शुरुआत हुई थी, NNBY की शुरुआत हुई थी, हर साल आप कन्वेंशन लेते हैं, तो आजकल के जो युवा हैं वो बुद्धिज़्म से, बाबा साहब से कुछ, सभी नहीं कहूँगी, कुछ युवा काफ़ी दूर है, तो यहाँ पे आने के बाद आपको क्या महसूस होता है पहले दिन से लेकर उनके आखिरी दिन तक?
जैसा आपने कहा, पहले तो thank you very much Lord Buddha channel कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
लगातार दस सालों से जो N N B Y N N B Y की जर्नी रही है और जो यूथ है, यूथ हमारा बहुत सारे जो नीतिमत्ता उस नीतिमत्ता से हट गया है और उसकी वजह से उसका जीवन जो है वो कठिनाइयों से भरता हुआ जा रहा है। लेकिन ये जो N N B Y N N B Y एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो सिर्फ बाबा साहब की आइडियोलॉजी ही नहीं बताता, बल्कि उनको ये बताता है कि उनके लिए सही क्या है और गलत क्या है, उनके जीवन में सील का क्या महत्व है। अगर सील नहीं रहे तो आपके आधार जो है, जो आपका बेस है वो बेस ही ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ एक एटमॉस्फेयर मिलता है जिसमें वो यहाँ आकर ऐसा फील करते हैं, क्योंकि मैं उत्तर प्रदेश से बिलोंग करती हूँ और वहाँ पर ऐसा माहौल है महिलाओं के लिए, विशेष रूप से गर्ल्स के लिए, कि बहुत ज़्यादा सेपरेशन है, डिस्क्रिमिनेशन बहुत है। सिर्फ कास्ट डिस्क्रिमिनेशन नहीं झेलते हम, तो हम वहाँ पर जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है वो बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। लेकिन एक एन एन बी वाई का मैं ऐसा कहूँगी कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म है हमारे पास में यहाँ कि जहाँ पर हम आने के बाद में कोई बॉयज़ नहीं है, कोई गर्ल्स नहीं है, सिर्फ ह्यूमन बीइंग है हम यहाँ पर और कोई जाति नहीं है। तो एक इंसान करके दूसरे इंसान को देखे, जो बाबा साहब ने कहा, वो एक ऐसी सोसाइटी जो कहीं दिखाई नहीं देती, उसका एक ऐसा जो रंग है, एक ऐसा जो रूप है, या एक ऐसी जो झलक है जिसका हम टेस्ट ले सकते हैं, उस एन एन बी वाई के कन्वेंशन में देखने को मिलता है। और जब वो, क्योंकि महाराष्ट्र और उत्तर भारत में काफ़ी अंतर है कुछ बहुत सारी चीज़ों को लेके, तो बहुत सारे लोगों को जो बिहार से आते हैं, जो उत्तर प्रदेश से आते हैं, उनके लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म है ये देखने का कि ऐसी ऐसी भी सोसाइटी होती है जहाँ पर ना स्त्री होती है ना कोई पुरुष होता है, जहाँ पर सिर्फ इंसान होता है। और इस इस संकल्पना को लेकर जब वो यहाँ से जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर <clears throat> उनको जो धम्म जो धम्म देते हैं वो धम्म को सीख कर जाते हैं और वो धम्म को कैसे जीवन में अप्लाई करें वो यहाँ पर बताया जाता है। और फिर इसी चीज़ को लेकर जब बैक वहाँ पर जाते हैं पुनः उत्तर भारत में या बिहार में या महाराष्ट्र के अलग अलग क्षेत्रों में, तो वो यूथ जाकर वहाँ पर काम करता है और फिर वो यूथ खुद के लिए नहीं तो दूसरे यूथ के लिए भी काम करता है, विदाउट इसके आ, कि वो बॉयज़ है या गर्ल्स है, वो किस जाति का है किस धर्म का है, उसको इस बात से मतलब नहीं होता। एन एन बी वाई का हर यूथ इस बात के लिए कमिटेड है कि कि यूथ का जीवन जो है वो सक्सेस बने, वो अपने जीवन में एक नीतिमान व्यक्ति बने जिसकी बाबा साहब को अपेक्षा थी। तो एन एन बी वाई एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि जहाँ पर यूथ को नीतिमान बनाया बनाना बताया जाता है और कैसे वो बने ये सिखाया जाता है। तो।
मैम बहुत बहुत thank you हमसे बात करने के लिए। तो आ, इस कार्यक्रम के माध्यम से दर्शकों आपको यही कहना चाहूँगी कि जैसे कि आपने देखा देश भर से यहाँ पर युवा जो है यहाँ पर आए हुए हैं और हर एक युवा जो है जब यहाँ से निकलकर अपने घर में अपने परिसर में जाता है तो यकीनन यहाँ के विचारों को ज़रूर वो वहाँ पर फैलाने की कोशिश करता है। तो हर एक अभिभावक को, हर एक पेरेंट्स को चाहिए कि ऐसी जगह अपने बच्चों को ज़रूर भेजे वो और जहाँ जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा उनके जो विचार हो वो अवेयर हो सके। तो इसी के साथ मैं अपील करना चाहूँगी कि ऐसे ही जो कन्वेंशन है होते रहें और संख्या जो है लगातार बढ़ते रहें। और आखिर में मेरे जो यहाँ पर युवा भाई बहन बैठे हैं उनसे चाहूँगी कि वो ज़ोरदार एक नारे के साथ बस इस हम कार्यक्रम की समाप्ति करना चाहेंगे। तो बस एक बार ज़ोरदार जय भीम का नारा हो जाए।
हाँ हाँ।
नहीं चाहिए उनकी बातें।
तो ये था हमारा छोटा सा सफ़र NNBY का एक रूप दिखाने का। आपको हमारी कोशिश बस यही थी कि आपके घर तक ये कार्यक्रम पहुंचे और आप जानें कि ऐसे कन्वेंशन क्यों लिए जाते हैं ताकि युवा जागरूक हो और देश का इतिहास बदल सके। कैमरा पर्सन सन्नी जगताप के साथ मैं चेतना, लॉर्ड बुद्धा टीवी के लिए। जय भीम।